हिंदू शब्द की उत्पत्ति कैसे कुई? हिंदू क्या है? हिंदू धर्म क्या है? बापु समझाते हैं 21 नवंबर 1947 को प्रार्थना सभाग के बाद के अपने इस संबोधन में वैदी काल को दिखें तो उसमें हिंदू शब्द नहीं जा हिंदू शब्द तो ऐसा कहते हैं मैं तो कोई इक्यास काल नहीं हूँ एक बड़ी हुई बात सोना ताहूं कहते हैं कि जब वो मुसल्मानों का आक्रम हुआ और उसके पहले सिकंदर का तो बाहर सा सिकंदर वो तो को दबाला आतमी था तो उसमें उसके साथ तो ग्रीज की लोग वो श्रयासकार परीटे थे वो सब भड़ी चतूर तो और उत्व हीन्दू को शीन्दू और हीन्दू एकरी बात हो गए और गरीक में शौ के बड़ले में ह आ जाता है तो वो शीन्दू का हिंदू हो गया त तो वो तो नदी का नाम है, तो नदी के इस पार जो रहने वाले हैं, वो हिंदु बने, वो शिंदु नदी के नाम पर से, इस तरे से नाम हुआ, तो इस पार जो रहते हैं, शिंदु नदी के, वो लोग हिंदु बने, और वोई लोग जिस धर्म का पालन करते हैं उस समाने मे तो हिंडु स्थान में, हिंडु का स्थान, उसमें सिर्फ हिंडु नहीं रेते थे, उसमें तो पिसे दूस रेती से लोग भी रह जाते थे, और वो लोग भी इसमें मिश्र हो गए, तो वो उसका धर्म, वो हिंडु धर्म बना. सका लोका मा, वाओने वाओने, है निन्नाना कारे के मिरें.